मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं रविवार यानी कि 30 जनवरी 2022 का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग जानते हैं। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो होता है सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रयास्त पर आधारित। पंचांग एक संस्कृत का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है पांच अंगों से निर्मित, और वो पंचांग के पांच अंग होते हैं: तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इन्हीं पांचों चीजों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्माण होता है। किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए हमें जरूरत पड़ती है सही मुहूर्त, सही समय और सही नक्षत्र की, और इन्हीं सभी चीज़ों की संपूर्ण और सटीक जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं, जो कि रविवार 30 जनवरी 2022 के लिए है। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी मिल पाए। पंचांग का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। मित्रों, आज का संपूर्ण पंचांग आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामनाएं दे दें उन लोगों को जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माँ पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के इनकी मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूं। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं रविवार यानी कि 30 जनवरी 2022 का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग जानते हैं। आज है विक्रम संवत 2078, शक संवत 1943, कली संवत 5123 रहने वाला है। माह माघ माह, पक्ष कृष्ण पक्ष, ऋतु शिशिर ऋतु। तिथि रहने वाली आज की त्रयोदशी। त्रयोदशी तिथि आज दिन के तीन बजकर सत्ताईस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर चतुर्दशी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज का रहने वाला है पूर्वाषाढ़ा, जो कि आज रात्रि के दस बजकर अट्ठावन मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर उत्तराषाढ़ा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण वणिज रहने वाला है दिन के तीन बजकर सत्ताईस मिनट तक। तदुपरांत फिर विष्टिकरण यानी कि भद्रा आरंभ हो जाएगा, जो कि रात्रि के दो बजकर इक्कीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर शकुनकरण आरंभ होगा। योग रहने वाला आज का हर्षण। हर्षण योग आज दिन के बारह बजकर बावन मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत फिर वज्र योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल आज पश्चिम दिशा में रहने वाला है। पश्चिम दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का पान रहने वाला है। पान का छोटा टुकड़ा भी खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी। चंद्र राशि आज धनु रहने वाली है। धनु राशि में चंद्रमा आज रात्रि के चार बजकर छत्तीस मिनट तक विराजित रहेंगे, यानी कि आज पूरे दिन और पूरी रात्रि लगभग रात्रि में जाके चार बजकर छत्तीस मिनट तक चंद्रमा रहेंगे धनु राशि में, और उसके बाद चंद्रमा का फिर मकर राशि में प्रवेश हो जाएगा। व्रत त्योहार की बात करें तो आज महाशिवरात्रि का व्रत रहेगा। सूर्य राशि की बात करें, सूर्य मकर राशि में श्रवण नक्षत्र में और सौर माघ माह भी चल रहा है। सूर्योदय और चंद्रोदय पर एक नजर डालें अगर तो सूर्योदय होगा सुबह के सात बजकर दस मिनट पर, सूर्यास्त शाम के पांच बजकर अट्ठावन मिनट पर होने वाला है। चंद्रोदय होगा अगले दिन सुबह के छह बजकर तीस मिनट पर और चंद्रास्त दिन के तीन बजकर अड़तालीस मिनट पर होने वाला है।
ये तो थी सूर्योदय और चंद्रोदय की बात। आइए एक नजर डालते हैं आज के ShubhChoghadiya की स्थिति पर। शुभ समय आज का रहने वाला है दिन के एक बजकर पचपन मिनट से लेकर तीन बजकर सोलह मिनट तक और आज का चर समय सुबह के आठ बजकर इकतीस मिनट से लेकर नौ बजकर बावन मिनट तक रहने वाला है। लाभ समय आज का सुबह के नौ बजकर बावन मिनट से लेकर ग्यारह बजकर तेरह मिनट तक रहने वाला है और आज का अमृत समय दिन के ग्यारह बजकर तेरह मिनट से लेकर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की ShubhChoghadiya. आइए एक नजर डालते हैं आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पर। राहु काल एक अशुभ समय होता है, ये रहने वाला है दिन के यानी कि शाम के चार बजकर सैंतीस मिनट से लेकर पाँच बजकर अट्ठावन मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल बचें, इसमें आपको असफलता हाथ लग सकती है। गुलिक काल एक शुभ मुहूर्त होता है, ये रहने वाला है दिन के तीन बजकर सोलह मिनट से लेकर चार बजकर सैंतीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ किया जा सकता है। अभिजीत मुहूर्त भी एक शुभ मुहूर्त होता है, ये रहने वाले दिन के बारह बजकर तेरह मिनट से लेकर बारह बजकर छप्पन मिनट तक। इस समय में भी कोई भी नया कार्य आरंभ किया जा सकता है। विजय मुहूर्त आज का रहने वाले दिन के दो बजकर बाईस मिनट से लेकर तीन बजकर पांच मिनट तक और आज का गोधली मुहूर्त रहने वाला है शाम के पांच बजकर छियालीस मिनट से लेकर छह बजकर दस मिनट तक। तो मित्रों, यहाँ पे मैंने आपको आज का संपूर्ण और विस्तृत पंचांग बताया। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।